नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Sarkari Today News के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आप सभी के लिए बड़ी खुशखबरी है क्योंकि आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे परमानेंट Government Job के बारे में। जी हां दोस्तों, फाइनली ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी हो चुका है sarkari naukri का, यानी कि परमानेंट Government Job का, जिसकी संपूर्ण जानकारी हम आपके लिए लेकर आए हैं आज के इस वीडियो में। तो दोस्तों अगर आप कक्षा 10वीं पास हैं, 12वीं पास है, ग्रेजुएट पास है, तो आप सभी के लिए आ चुकी है नई भर्तियां। जी हां दोस्तों, आवेदन शुरू हो चुके हैं। ऑल इंडिया से आवेदन मांगे जा रहे हैं, यानी कि भारत के किसी भी राज्य या जिले में आप रहते हैं दोस्तों, तो आप सभी अभ्यर्थी जो हैं आवेदन कर सकते हैं। आवेदन जो है 27 अगस्त 2023 तक चलेंगे। तो लास्ट डेट जो है 27 अगस्त 2023 से आवेदन करने की। आवेदन जरूर कीजिएगा, बट उससे पहले वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। संपूर्ण भर्ती की जानकारी आपको देंगे स्टेप बाय स्टेप। और आगे बढ़ने से पहले जल्दी से वीडियो को लाइक कर दें, दोस्तों में ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और रोजाना इसी प्रकार सरकारी भर्तियों की जानकारी के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि हर एक नई भर्ती की सूचना आपको सबसे पहले मिल सके। और वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं आज की नई परमानेंट Government Job के बारे में। तो जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं, यहाँ पर क्लर्क, सहायक, एमटीएस अन्य पदों पर भर्ती निकाली गई है, जिसकी संपूर्ण जानकारी हम आपको देंगे। दोस्तों यहाँ पर आपको जो सैलरी यानी कि वेतन मिल रहा है काफी शानदार, पच्चीस हजार से पैंसठ हजार रुपए महीना आपको सैलरी मिल रही है, वेतन मिल रहा है, जो कि काफी अच्छा वेतन है। मेल फीमेल लड़के लड़कियां सभी के लिए भर्ती है। तो चलिए आपको बताते हैं कैसे आपको आवेदन करना है और अन्य सभी जानकारी आपको सीधा ऑफिशियल वेबसाइट के माध्यम से देते हैं। तो हमारी जो नंबर वन वेबसाइट है वो है Sarkari Today News dot com. वहीं सेकंड नंबर की जो वेबसाइट है वो है neo world tech dot co dot in. तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आप सभी के लिए दो नई भर्तियों की जानकारी लेकर आए हैं, जो कि ऑल इंडिया की भर्ती है। सबसे पहले हम बात करेंगे पोस्ट ऑफिस ग्रामीण डाक सेवक जीडीएस की नई भर्ती के बारे में, जो कि तीस हजार से अधिक पदों पर नोटिफिकेशन जारी हो चुका है इस साल 2023 का। दोस्तों आवेदन ऑनलाइन मांगे जा रहे हैं, ऑल इंडिया की भर्ती है। सैलरी बारह हजार से लगभग उनतीस हजार रुपये महीना आपको मिल रही है। उम्र सीमा जो है अठारह से चालीस साल है। आयु सीमा में छूट भी है। एप्लीकेशन फीस जनरल ओबीसी के लिए सौ है, एससी एसटी पीडब्ल्यू के लिए फ्री हर पेमेंट आपको ऑनलाइन करना है। क्वालिफिकेशन में मात्र कक्षा दसवीं पास अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं। आवेदन जो है आप देख सकते हैं तेईस, तेईस अगस्त तक चलेंगे और आवेदन जो है तेईस अगस्त से पहले ही आपको कर लेने हैं। ये रहा लिंक अप्लाई करने का, यहाँ पर आपको क्लिक करके अप्लाई करना होगा। तो ये रहा ऑनलाइन फॉर्म, आज ही अप्लाई कीजिएगा। वहीं दोस्तों दूसरे नंबर की जो भर्ती है वो आपके सामने है, Delhi subordinate services selection board यानी कि डी ट्रिपल एस बी की तरफ से भी नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं टीजीटी की भर्ती है, म्यूजिक टीचर की है, फोटोग्राफर की है और एसएसए की है और एलए की है, असिस्टेंट की है, टेक्नीशियन की है और असिस्टेंट सिक्योरिटी ऑफिसर की वैकेंसी है, पीजीटी की है और काफ़ी सारी वैकेंसीज है। कुल मिला के एक हज़ार आठ सौ इकतालीस पोस्ट पर वैकेंसी है जो कि ऑल इंडिया की भर्ती है। आवेदन ऑनलाइन मांगे जा रहे हैं। सिलेक्शन का प्रोसेस रिटन एग्जाम के द्वारा रहेगा। सैलरी आपको 9,300 से चौंतीस हज़ार आठ सौ रुपये महीना मिल रही है और दिल्ली की जॉब लोकेशन है। एज लिमिट जो है 18 से 32 साल रखी गई है और आईसीयू में छूट भी है। एप्लीकेशन फीस जनरल ओबीसी के लिए सौ रुपये है, S C S T P W और फीमेल के लिए फ्री है। पेमेंट आपको ऑनलाइन करना है। क्वालिफिकेशन में दसवीं पास से लेकर के बारहवीं और ग्रेजुएट पास सभी अभ्यर्थी जो हैं आवेदन कर सकते हैं। आवेदन जो है सत्रह अगस्त से पंद्रह सितंबर तक चलेंगे। यह लिंक अप्लाई करने का और यह लिंक नोटिफिकेशन का। बाकी संपूर्ण जानकारी आप यहां से ले सकते हैं और अप्लाई भी कर सकते हैं। तो इसी प्रकार नई भर्ती के लिए चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।